हेलो दोस्तों, उत्तराखंड की पाठशाला में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अखिलेश बर्तवाल। तो देखिए दोस्तों, आज मैं यहाँ पर फिर से लेकर आया हूँ उत्तराखंड परीक्षा वाणी से संबंधित टेस्ट, जहाँ पर हम देखेंगे उत्तराखंड परीक्षा वाणी के दूसरे चैप्टर उत्तराखंड ऐतिहासिक अध्ययन से संबंधित टेस्ट। देखिए इससे पहले हम इसमें तीन चार पार्ट देख चुके हैं, जहाँ पर हमने क्रमबद्ध तरीके से इसके प्रश्नों को देखा। आज हम फिर इसका एक अगला पार्ट देख रहे हैं टू पॉइंट थ्री। तो चलिए शुरू करते हैं उत्तराखंड परीक्षा वाणी का ये पार्ट टू पॉइंट थ्री। तो चलिए आज का हमारा जो पहला प्रश्न है वो है, नैनीताल को कुमाऊं मंडल का मुख्यालय कब बनाया गया? तो देखिए इन ऑप्शन में से नैनीताल को कुमाऊं मंडल का मुख्यालय कब बनाया गया? तो बात करें अगर कुमाऊं मंडल के मुख्यालय की तो अठारह सौ तिरपन में नैनीताल को कुमाऊं मंडल का मुख्यालय बनाया गया। बात करें उस समय कुमाऊं कमिश्नर की तो मुझे लगता है उस समय कुमाऊं कमिश्नर थे कमिश्नर बेटन। चलिए आप चेक जरूर कीजिएगा। देखिए बात करें अजयपाल किस क्रम का परमार था, तो देखिए किस क्रम का शासक था अजयपाल परमारों में, तो इसका जो सही आंसर है वो है सैंतीस। देखिए सैंतीसवां शासक था अजयपाल। इससे पहले छत्तीस शासक गणपति थे, मतलब अपने अपने गढ़ों में शासन करते थे, लेकिन इसके बाद संपूर्ण गढ़वाल पर शासन हुआ परमारों का। चलिए परमार वंश का संस्थापक था, तो इन चारों में से परमार वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका जो सही आंसर है वो है कनकपाल। देखिए कनकपाल धार नगरी गुजरात से आने वाला ये शासक, इसे इसके साथ गढ़वाल के शासक ने अपनी पुत्री का विवाह किया और इसे एक किला भेंट किया था जिसका नाम था चांदपुरगढ़। यहीं से इसने शासन शुरू किया परमार वंश का। देखिए अगला हमारा प्रश्न है, अंतिम टिहरी नरेश था, तो अंतिम टिहरी नरेश कौन था इनमें से? तो इसका जो सही आंसर है वो है मानवेंद्र शाह। देखिए उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस में, उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस में लगभग मानवेंद्र शाह के लिए गद्दी छोड़ दी थी नरेंद्र शाह ने। यही अंतिम शासक रहे टिहरी रियासत के। उन्नीस सौ उनपचास में टिहरी रियासत को भारतीय संघ में विलय कर दिया गया एक अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को। देखिए खुड़बड़ा का युद्ध कब हुआ, तो इसका जो सही आंसर है, सोचिए खुड़बड़ा का युद्ध कब हुआ, तो इसका जो सही आंसर है वो है चौदह मई अठारह सौ चार को। देखिए चौदह मई अठारह सौ चार को प्रद्युमन शाह और गोरखों के मध्य खुड़बड़ा का युद्ध हुआ देहरादून में, जहां पर प्रद्युमन शाह पराजित हुए और वीरगति को प्राप्त हुए। यहाँ पर गोरखों ने गढ़वाल पर कब्जा कर लिया इस युद्ध के बाद। अगला हमारा प्रश्न, गोरखों ने गढ़वाल पर पहला आक्रमण कब किया? देखिए सत्रह सौ नब्बे में गोरखों ने आक्रमण किया था कुमाऊं पर और कुमाऊं को जीत लिया, महेंद्र चंद को हराकर कुमाऊं पर कब्जा कर लिया। इसी के अगले वर्ष गोरखों ने क्या किया, गढ़वाल पर आक्रमण किया और लंगूरगढ़ का घेरा डाला था। देखिए लंगूरगढ़ का घेरा डालते वक्त हुआ क्या कि उन पीछे से नेपाल पर चीन का आक्रमण हो गया, जिस कारण गोरखों को वापस जाना पड़ा। इसलिए गोरखों ने गढ़वाल के शासक के साथ संधि कर वापस लौट गए। चलिए तो उन्नीस सत्रह सौ इक्यानवे में यह आक्रमण हुआ था गोरखों का। देखिए अगला प्रश्न, परमारों की राजधानी देवलगढ़ से श्रीनगर कब आई? देखिए परमार जो थे उनकी राजधानी देवलगढ़ थी, कब वो वहां से श्रीनगर राजधानी स्थानांतरित की? तो इसका जो सही आंसर है वो है पंद्रह सौ सत्रह। देखिए हुआ क्या था, पंद्रह सौ बारह में अजयपाल ने चांदपुरगढ़ से राजधानी परिवर्तन की देवलगढ़, जो श्रीनगर और रुद्रप्रयाग के मध्य में है, लेकिन पानी की कमी के कारण उसे यहाँ से भी राजधानी चेंज करनी पड़ी और अगले पाँच साल में पंद्रह सौ सत्रह में ही उसने राजधानी चेंज की और श्रीनगर को राजधानी बनाया।
अगला प्रश्न, मुगल शहजादे सुलेमान शिकोह को शरण देने वाला परमार कौन था? तो देखिए दारा शिकोह का पुत्र था सुलेमान शिकोह, जिसको, जिसके कारण औरंगजेब के कारण गृह युद्ध, औरंगजेब और दारा शिकोह के मध्य होने वाले गृह युद्ध के कारण सुलेमान शिकोह को दिल्ली छोड़नी पड़ी। तो वो आए थे गढ़वाल की तरफ। तो किस मुगल, किस शासक ने, किस परमार शासक ने उन्हें शरण दी? तो इसका जो सही आंसर है वो है पृथ्वीपति शाह। देखिए पृथ्वीपति शाह ने इस मुगल शहजादे को शरण दी, लेकिन वो इसे बचा नहीं पाए। अगला हमारा प्रश्न, श्रीनगर में शासन करने वाला अंतिम परमार था। तो देखिए श्रीनगर में शासन करने वाला जो अंतिम परमार था वो कौन था? देखिए बात करें उनकी तो वो थे प्रद्युमन शाह। प्रद्युमन शाह अंतिम ऐसे परमार थे जिन्होंने श्रीनगर से राजधानी स्थापित, श्रीनगर की राजधानी से शासन चलाया, क्योंकि इसके बाद टिहरी रियासत में सुदर्शन शाह ने टिहरी से शासन शुरू किया था। तो बात करें अगर प्रद्युमन शाह की तो परमारों के जो पूर्ववर्ती परमार थे उनमें चौवनवें शासक और अंतिम राजा थे। इसके बाद टिहरी रियासत शुरू होती है जहाँ पर छह राजाओं का शासन हमें देखने को मिलता है। तो बात करें अगर प्रद्युमन शाह के क्रम की तो वो है चौवनवें परमार। अगला प्रश्न, 1913 से 1946 तक किस टिहरी नरेश का शासन रहा? तो बात कर रहे हैं शासनकाल की, तो 1913 से लेकर 1946 के बीच किस टिहरी नरेश ने शासन किया? तो इसका जो सही आंसर है वो है नरेंद्र शाह। देखिए नरेंद्र शाह, इनका शासन रहा 1913 से 1946 तक। इस बीच इन्होंने 1922 में नरेंद्र नगर की स्थापना की और अपनी राजधानी नरेंद्र नगर ले आए, इसके इसके ठीक 18 किलोमीटर ऊपर एक चोटी पर। अगला हमारा प्रश्न, पौड़ी की स्थापना कब की गई? देखिए पौड़ी एक जिला के रूप में इस पौड़ी की स्थापना कब की गई? तो गढ़वाल जिला पौड़ी को कहा जाता था। 1840 में पौड़ी की स्थापना की, कुमाऊं से पौड़ी को अलग, गढ़वाल वाले क्षेत्र को अलग किया गया। तो देखिए अलकनंदा का जो पश्चिमी क्षेत्र था उसके कारण ये सब हुआ, उसको पौड़ी कहा गया, पूरा जो गढ़वाल था पश्चिमी गढ़वाल। अगला हमारा प्रश्न, सॉरी पूर्वी गढ़वाल, टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत का श्रेय किस शासक को जाता है? तो देखिए टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत करने वाला शासक कौन था इनमें से? तो इसका जो सही आंसर है वो है प्रताप शाह। देखिए प्रताप शाह ने टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की, इसका श्रेय प्रताप शाह को जाता है। अगला हमारा प्रश्न, परमार वंश में कुल कितने शासक हुए? तो देखिए परमार वंश के अंतर्गत कुल कितने शासक हुए? तो इसका जो सही आंसर है वो है सिक्सटी। देखिए चौवन तो हुए थे पूर्ववर्ती परमार कनकपाल से लेकर प्रद्युमन शाह तक, और छह शासक थे सुदर्शन शाह से लेकर मानवेंद्र शाह तक जो टिहरी में शासन किए उत्तरवर्ती परमार। तो कुल साठ परमारों ने शासन किया था उत्तराखंड में। अगला हमारा प्रश्न, सुदर्शन शाह द्वारा टिहरी में राजधानी कब स्थापित की गई? तो देखिए सुदर्शन शाह को टिहरी भेज दिया गया था अंग्रेजों के द्वारा, तो कब टिहरी में राजधानी स्थापित की थी सुदर्शन शाह ने? इसका जो सही आंसर है वो है 28 दिसंबर 1815 को टिहरी राज्य की स्थापना की गई थी। तो देखिए ये था हमारा टिहरी से संबंधित प्रश्न। अगला हमारा प्रश्न है, कुमाऊं को दो जिलों अल्मोड़ा और नैनीताल में किस वर्ष बांटा गया? तो देखिए कुमाऊं का विभाजन कब किया गया? उन्नीस सौ अठारह सौ चालीस में तो गढ़वाल को कुमाऊं से अलग किया गया था और उस समय दो जिले थे, कुमाऊं और गढ़वाल। लेकिन कब कुमाऊं को भी दो जिलों में विभक्त किया गया, अल्मोड़ा और नैनीताल के रूप में? तो देखिए अठारह सौ इक्यानवे में ऐसा किया गया जब कुमाऊं को दो जिलों में तोड़ा गया, अल्मोड़ा और नैनीताल। ठीक है, और इससे पहले नैनीताल अठारह सौ तिरपन में हेडक्वार्टर बन चुका था कुमाऊं कमिश्नरी का। तो देखिए दोस्तों, ये थे हमारे कुमाऊं, सॉरी, ये थे हमारे उत्तराखंड से संबंधित प्रश्न, जहां पर हमने देखे परीक्षावाणी के ये प्रश्न क्रमबद्ध रूप से। अगला पार्ट कल आपको मिल जाएगा। तो देखिए हमारे साथ जुड़े रहिए, हम लगातार क्रमबद्ध अध्ययन कर रहे हैं छोटे-छोटे पार्टों में। तो धन्यवाद।